अगर आपको भी अपने Windows 7 में ये एरर आ रहा है और आप अपने Windows 7 को अपडेट नहीं कर पा रहे, तो इस वीडियो में मैं आपको दो मेथड बताऊंगा इसको फिक्स करने के लिए। तो सबसे पहला मेथड है, आपने सिंपली विंडोज़ आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ सर्च वाले बॉक्स पे आपने लिखना है सर्विसेज। ये सर्विसेज का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपने क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको एक सर्विस सर्च करनी है, विंडोज़ अपडेट। ये वो सर्विस है विंडोज़ अपडेट की, इस पर आपने राइट क्लिक करना है, इसकी प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करना है और आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, जो ये स्टार्टअप टाइप है ना, ये ऑटोमेटिक होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपने इसको अप्लाई कर देना है ऑटोमेटिक करके। फिर इस सर्विस को आपने एक बार स्टॉप कर देना है। सर्विस को स्टॉप करने के बाद आपने फिर से उसको स्टार्ट कर देना है और उसके बाद इसको ओके कर देना है। उसके बाद इस विंडो को कट कर देंगे। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा, आपने सिंपली अपना जो सी ड्राइव है ना उसको ओपन करना है। ये आपका सी ड्राइव है, इसको ओपन करेंगे, विंडोज़ के फोल्डर को ओपन करेंगे और यहाँ पे आपको एक फोल्डर सर्च करना है सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन का। ये रहा वो फोल्डर सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन, इसको ओपन करना है और यहाँ पे जितने भी फोल्डर और फाइल्स है ना, सबको आपने कंट्रोल ए से सेलेक्ट करके सबको डिलीट कर देना है। अगर कोई फाइल डिलीट नहीं हो रही है तो आप उसको स्किप भी कर सकते हो। सबको डिलीट करने के बाद आपने इस विंडो को कट कर देना है और उसके बाद आपको अपना जो सिस्टम है, जो भी आप लैपटॉप या डेस्कटॉप जो भी यूज़ कर रहे हो, उसको एक बार रीस्टार्ट करना और रीस्टार्ट करने के बाद फिर से ट्राई करना। अगर रीस्टार्ट करने के बाद भी आपको सेम इशू आ रहा है और आप Windows 7 को अपडेट नहीं कर पा रहे, अब इस नेक्स्ट मेथड में हम Windows 7 का जो अपडेट है उसको मैनुअली माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से डाउनलोड करेंगे। तो ये माइक्रोसॉफ्ट का यूआरएल है, ठीक है, और ये माइक्रोसॉफ्ट का Windows 7 का लेटेस्ट विंडोज़ का अपडेट है। ये जो अपडेट है ये 32-bit के लिए भी आता है और 64-bit के लिए भी आता है। आप देख सकते हैं ये 64-bit के लिए। तो जो भी आप सिस्टम टाइप यूज़ कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग आप डाउनलोड करके इसको इंस्टॉल कर देना। मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आपको चेक करना है कि आपका जो सिस्टम बिट है वो कौन सा है, आपने सिंपली अपने कंप्यूटर की प्रॉपर्टीज़ को ओपन करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं 32-bit का ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं 32-bit वाला डाउनलोड करूँगा। अगर आप 64-bit वाला यूज़ कर रहे हैं तो आपने सिंपली 64-bit वाला डाउनलोड करना है। तो ये वाला जो है वो 64-bit वाला है और जो सेकंड वाला है ये 32-bit के लिए है। तो आपने सिंपली डाउनलोड पे क्लिक कर देना है और आप देख सकते हैं आपका जो डाउनलोडिंग प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गया। और उसके बाद इस अपडेट पैच को आपने सिंपली इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के बाद अपने सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट कर देना और जो आपका इशू है Windows 7 को अपडेट करने का वो सॉल्व हो जाएगा इसके बाद। और इसका जो डाउनलोड लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप इजीली इनको डाउनलोड कर लेना। तो ये था इस वीडियो में, थैंक यू।